हेलो और वेल्कम टु माई व्लॉग बहुत सारी ट्रैविलिंग घूमने फिरने के बाद अब असने घर का काम करने का क्योंकि घर में है पूजा तो सब सब पहले पूड़े घर को साफ किया गया और अब जब घर पुड़ा साफ हो गया है तो अब मुझे जाना है बाजार क्य की सामान भी तो लाना है तो चलिए चलते है स्विल्चर नेशनल हाइवे बाजार में लेट्स गो देखिए बाजार का बैग मेरे हाथ में आख चुका है और आज एक नहीं तीन-तीन बैग है मतलब आज बहुत सारा सामान लाना है तपती धूप में तपते हुए मैं यहां आते मुझे मिल गया है ताजी ताजी ककड़ी माने कुकुमबर जो अभी मेरे घर का फेवरेट है तो यह लेना तो बनता है साथ यहां पर पत्ता गोबी भी है जो मुझे देखकर काफी सही लगा तो मैंने यह भी ले लिया अब क्योंकि गर्मी का सीजन है तो नीमबू तो हर घर में होना ही चाहिए हर चीज में नीमबू तो चाहिए चाहिए जैसे नीमबू पानी और लंच में भी नीमबू मिल जाए तो बात ही बन जाए तो यहां मैंने 50 रुपे में 3 नीमबू खड़ी जा चलिए अब यहां से आ बहुत ज्यादा होता है और ये मेरे लिए इसली रीचेबल है तो कुछ भी हो मैं मुझ उठा कर यहां पर पहुची जाती हूँ चलिए यहां से भी मैंने खरीद लिया आलू जिसका दाम है 45 रुपिस पार किलो मैंने यहां से दो किलो लिया है और साथ ही साथ थोड़ा अध् लेगी यहां से मैंने लिया टमाटर कच्च्रा पपिता और साथ में बीम्स चलिए यह सब लेने के बाद भी खतम नहीं हुआ है अब यहां से बढ़ते हैं आगे तो एक एक करके तपती धूप में जलकर मैंने बहुत कुछ खरीद लिया एक बैग मैरा पुड़ा भर चुका है और देखिए मेरी हालत अब मैं वापस जाओंगे अपने धन्नों तक और इस बैग को रखूंगे और दूसरा बैग लेके वापस आओंगी बाकी का सामान खर गया है सबजी का ठेला और सबजी के बाद मुझे फल भी खरीदना है पताने कहा पर मैं रखूंगी कहा लादकर में लेके जाओंगी पर इतना विश्वास है मेरी धन्नों मेरा साथ जरूर देगी क्योंकि इसके पास और कोई आप्शन ही नहीं है एनिवे या से मैंने बैं जाके देखूंगी फिलहाल मैं जाओंगी अपने धन्नों पर और फिर यहां से जाओंगी में फल वाले सेक्षन में and here I am एक और नया बैक के साथ क्योंकि बागी का दो तो पुड़ा भर चुका है फल में सब सब पहले मुझे दिखा केला तो मैंने यहां से केला खड़ीद लिया अब चलिए बढ़ते हैं आगे यह देखिए फूल, बेल पत्र और भी यहां पर बहुत कुछ है और मुझे यहां से लेना है फूल और एक पत्ता घर में मा मनसा की पूजा है जहाँ पर यह फूल और इसका पत्ता लगता है तो मैंने यहां से फूल और पत्ते ले लिए क्यूंकि मा मनसा की फेवरेट है ये फूलर पत्ते वैसे फेवरेट से याद आया मैं भी तो आप सबकी फेवरेट हो न तो इस सफर में मेरे साथ रहिए चैनल को अगर सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और वीडियो के बारे में आपकी जो राय है वो मुझे कॉमेंट करके जरूर बताए क्योंकि लाइक्स और व्यूज के जरीए आप सबका प्यार और सपोर्टी है जो मुझे वीडियो बनाने के लिए इंस्पायर करती है So thank you and keep supporting चलिए फूल बेल पत्र ये सब लेने के बाद अब वक्ते फल लेने का मुझे यहाँ जो जो फल दिखा सब कुछ मैंने थोड़ा थोड़ा ले लिया और थोड़ा थोड़ा करते करते बहुत ज्यादा हो गया तो finally खड़ीदारी complete और ये है मेरी धन्नो की हालत ये बैग मैं कहा रखूंगी I don't know तीन बड़ा बड़ा बैग और साथ में छोटे छोटे और भी चार पास बैग हाई मेरी धन्नो ये स्कूटी से ट्रक कब बन गया इसे पता ही नहीं चला अब चलती हूँ मैं घर और मिलूंगी आप लोगों से वही पर तो आ चुकी हूँ मैं घर में और अब इन सारे सामानों को उपर ले जाना ये भी मेरे लिए एक बहुत बड़ा टास्क है जिसे मैंने सक्सेस्फुली कंप्लेट कर दिया है आप देखी सकते हो यहाँ पर कितना सारा सामान है और इन्हें यहाँ तक लाने के बाद ये रहा मेरी हालत मुझे वापस नॉर्मल होने में थोड़ा वक्त लगा बट फाइनली आइम फाइन नाओ तो चलिए बैक को अनपैक करते हैं यहाँ आप लोगों के लिए एक सवाल आज मैंने गलती से एक चीज दो बार खड़ीद लिया जो आपको यहाँ पर दिखाई दे सकता है तो if you notice, tell me in the comment तो सब कुछ अनपैक करने के बाद अब मुझे सही से रखना होगा मतलब मेरा काम तो बढ़ गाया है तो चलिए मैं अभी लगती हूँ काम पे और आप लोगों से भी अभी विदा लेती हूँ इसी वादे के साथ के मिलूंगी आप लोगों से बहुत जल्ट अगले वीडियो में आप लोग बस इसी तरह मेरे साथ रहेगा और अगर सिल्चार के आसपास कोई ऐसी जगा है जहां आपको लगता है मुझे जाना चाहिए तो लेट मी नो इन दे कॉमेंट तो अभी के लिए बस इतना सी यू इन नेक्स वीडियो बबाई